इस वेडियो में मैं आपको बताऊंगा आप किस तरह Windows 10 लैप टॉप में स्टार्ड मीनू में से ट्रबल शुटिंग को किस तरह अनपिन कर सकते हैं अभी आप देख सकते हैं कि स्टार्ड मीनू में ट्रबल शुटिंग दिखा रहा है मुझे यहां से Troubleshooting को हटाना है तो किस तरह हटा सकते हैं चलिए देखते हैं Start मीनू में से Troubleshooting को हटाने के लिए आपको सबसे पहले Start पर क्लिक करना है और फिर यहां आपको दिखाई देंगा Troubleshooting आपको इस पर Right क्लिक करना है माउस से और unpin from start पर क्लिक करना है तो आप देख सकते हैं यहां से troubleshooting हट गया है तो इस तरह आप unpin कर सकते हैं start menu में से troubleshooting